जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। वेलकम है आपका Vijaypath Defence Education Palampur में। सो, आज की वीडियो आपके लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट रहेगी। आज की इस वीडियो में बात करेंगे कि आज हिमाचल प्रदेश के नए राज्यपाल कौन बनाए गए हैं। सो, वीडियो आपको पूरी देखनी है। HimachalPradeshCurrentAffairs की वीडियो आपके लिए रहेगी। और सबसे इम्पोर्टेंट आज हम डिस्कस करने वाले हैं कि राज्यपाल हिमाचल प्रदेश के कौन बनाए गए हैं और इनसे रिलेटेड कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। सो सेशन को आपने ज़रूर अपने फ्रेंड्स में शेयर कर देना है। सो, आप हमारे साथ बने रहें। Vijaypath Defence Education YouTube channel को सब्सक्राइब करें और आप हमारे साथ Army के बैचेस भी ज्वाइन कर सकते हैं। सो, आज की वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं President Ramnath Kovind appoints new governor in eight state. हाल ही में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी के द्वारा आठ स्टेटों में नए गवर्नर जो हैं वो नियुक्त किए गए हैं, जिसमें कर्नाटक, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, मध्य प्रदेश, त्रिपुरा, मिजोरम, गोवा और झारखंड हैं। इन सभी के स्टेट्स के जो गवर्नर हैं या तो उनको चेंज किया गया है या इनके स्थान पे नए गवर्नर को अपॉइंट किया गया है। तो इस वीडियो में सिर्फ और सिर्फ हम जानेंगे कि हिमाचल प्रदेश से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके लिए बने, बनेंगे राज्यपाल से रिलेटेड, उन्हीं के बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। सो, हिमाचल प्रदेश के नए गवर्नर बनाए गए हैं आज, जिनका नाम है राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर। तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए बनेगा ये कि हाल ही में नए गवर्नर कौन बनाए गए हैं हिमाचल प्रदेश के। और आज सबसे पहले आपके लिए ये वीडियो मिल रही है Vijaypath Defence Education की तरफ से, तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, अपने फ्रेंड्स में शेयर करें और साथ में HimachalPradeshCurrentAffairs के नोट्स आप साथ-साथ में बनाते चलें। सो, इनसे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट डिस्कस करते हैं। सो, राजेंद्र विश्वनाथ जो हैं उनको हिमाचल प्रदेश का नया गवर्नर नियुक्त किया गया है। और इससे पहले इनकी बात करें कि ये जो थे ये कैबिनेट मिनिस्टर थे गोवा के, जो गोवा सरकार है वहाँ के ये कैबिनेट मिनिस्टर थे। और उनकी जो विधानसभा है, गोवा की जो असेंबली है, उनकी विधानसभा के ये स्पीकर थे। बात करते हैं हिमाचल के विधानसभा के स्पीकर की, तो उनका नाम है विपिन सिंह परमार और ये गोवा के विधानसभा के स्पीकर थे और आज इनको जो है वो हिमाचल प्रदेश का गवर्नर नियुक्त किया गया है। तो ये जो गवर्नर बने हैं ये बने हैं twenty one, twenty one governor of the Himachal Pradesh. अगर इनके, अ, स्टेट की बात करें कि कहाँ से ये लोकेटेड हैं, तो इनका जो बर्थ प्लेस है वो है पणजी, जो कि पड़ता है हमारा गोवा में। कुछ और डिस्कस करते हैं इसके बारे में। बंडारू दत्तात्रेय जो हैं वो इनसे पहले हमारे हिमाचल के गवर्नर थे। इनका जो बर्थ प्लेस था या ये बिलोंग करते थे, लोकेशन थी इनकी, वो थी हैदराबाद, जो कि हमारा पड़ता है तेलंगाना में। ये लोक, लोकसभा के मेंबर भी रह चुके हैं 2014 से 2019 तक। उसके बाद इनको ट्वेंटियथ गवर्नर नियुक्त किया गया था हिमाचल प्रदेश का। और सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन, अभी जो है ये हिमाचल प्रदेश से गवर्नर हटाए जाने के बाद इनको हरियाणा का नया गवर्नर नियुक्त किया गया है। अब जो बंडारू दत्तात्रेय हैं इनको हरियाणा का गवर्नर बनाया गया है और हिमाचल में राजेंद्र विश्वनाथ नए गवर्नर नियुक्त किए गए हैं। कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट जानते हैं गवर्नर से रिलेटेड। हिमाचल के पहले गवर्नर कौन थे? तो उनका नाम था S Chakravarti. Most important question है, बार-बार एग्जाम में पूछा जाता है। उसके बाद हिमाचल के वर्तमान गवर्नर कौन है? तो उनका नाम है राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट वन, राज्य के गवर्नर की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो इसकी नियुक्ति की जाती है भारत के राष्ट्रपति के द्वारा, जिनका नाम है रामनाथ कोविंद। और किस आर्टिकल के तहत इनकी नियुक्ति की जाती है? तो वो आर्टिकल है हमारा आर्टिकल 155, आर्टिकल 155 के तहत राज्यपाल की, सॉरी, गवर्नर की नियुक्ति जो है किसी भी स्टेट में की जाती है। नेक्स्ट वन है कि गवर्नर का कार्यकाल कितना होता है या राज्यपाल का कार्यकाल कितना होता है, तो इनकी कोई सीमा नहीं होती है, ये निर्धारित करते हैं भारत के राष्ट्रपति। उनके ऊपर ही डिपेंड रहता है कि कब इनको चेंज करना है, कितने टाइम के बाद इनको चेंज करना है। Next one most important question, governor की आयु सीमा कितनी होनी चाहिए, मिनिमम आयु, तो वो होनी चाहिए 35 ईयर्स। और आज जो आपका हिमाचल प्रदेश सबऑर्डिनेट बोर्ड का एग्ज़ाम था उसमें जो है ये वाला क्वेश्चन आपसे पूछा गया था। नेक्स्ट वन जो है, आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं Vijaypath Defence Education के साथ, हमारे व्हाट्सएप Group के साथ आप ज़रूर जुड़ें, जिसमें आपको डे टू डे के current affair, PDF, study materials आपको फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करवाया जाता है। सो वीडियो अच्छी लगे वीडियो को शेयर करें। जल्दी ही नई वीडियो के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।